गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल और हम लोग देखने वाले हैं कुछ vocabularies from the Hindu editorial. और आज का एडिटोरियल है ट्रस्ट इन मशीन्स, यानी कि मशीन पर विश्वास या मशीन में विश्वास, कुछ भी बोल सकते हो आप, बहुत ही आसान है। और ये पूरा एडिटोरियल जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है कि जो वोटिंग होनी है वो मशीन के द्वारा ही होनी है, सुप्रीम कोर्ट ने ये स्पष्ट कर दिया है। ऐसा क्यों है कि कुछ पार्टियों ने जाकर के पीआईएल डाली थी कोर्ट में और कहा था कि हम चाहते हैं कि बैलेट पेपर पे वोट पड़े। अब हुआ क्या, सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि जब कोई मिस्टेक ही नहीं है, जब सब कुछ ठीक है, तो ईवीएम मशीन में क्या दिक्कत है, जल्दी ही हो रहा है, है ना। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि विश्वास बनाए रखिए और ईवीएम के द्वारा ही क्या होगा, इलेक्शन होगा या इसके द्वारा वोट पड़ेंगे। अब देखिए क्या कहता है, इट इज़ रीअश्योरिंग, यानी सुनिश्चित करना, ये सुनिश्चित हो रहा है, आश्वासित हो रहा है। क्या हो रहा है कि the supreme court, supreme court के आगे दा लगता है, ध्यान रखना, कोर्ट फाउंड नथिंग, कि सुप्रीम कोर्ट ने कुछ भी नहीं पाया, to impair faith in EVMs, कि जिससे कि इम्पेयर हो, कम हो एक तरीके से फेथ यानी विश्वास ईवीएम के, ईवीएम के अंदर, यानी ईवीएम के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं पाया गया जिससे कि मशीन में या ईवीएम में विश्वास कम हो। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब देख लेते हैं आज की वोकेबलरी जितनी भी हाईलाइटेड थी उधर, वो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ और साथ ही साथ आपको कराने वाला हूँ कुछ क्विज जो कि बेहद इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपने ये कर लिए तो डेफिनेटली आपकी स्टडी सही है, बढ़िया है। ठीक है, और देखते हैं आज का पहला वर्ड क्या है, ट्रेल। ट्रेल का मतलब पीछे रह जाना, पीछे करना या टू कैरी या bring along as an additional. ठीक है, यानी कि साथ साथ में लेके चलना पीछे पीछे। क्लियर है। अब दूसरा वर्ड है इरेमिडिएबल, इसका मतलब क्या था, असाध्य, जिसको ठीक नहीं किया जा सके, यानी कि इम्पॉसिबल टू रेमेडी और करेक्ट और रिड्रेस। ठीक है ना, तो समझ में आ गया। एक वर्ड होता है लैक्यूना, यानी कमी, अंतराल, अभाव या ब्लैंक गैप और मिसिंग पार्ट। ऐसे मान लीजिए पूरा पार्ट ये यहाँ का बीच का गायब हो गया तो गैप हो गया ना, ठीक है, इसको कमी बोल सकते हो, अंतराल भी बोल सकते हो, अभाव बोल सकते हो, तो लैक्यूना। और ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, रिपीटेड है, ध्यान रखना, आता है। क्लियर है। वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर कर सकते हो, ठीक है, और ज़्यादा अच्छी लगे तो शेयर भी कर सकते हो, वरना लाइक तो कर ही देना। इतना ही काफ़ी है जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले और आप लोगों को दोबारा वीडियो में प्रोवाइड करा पाऊँ। ठीक है, और दूसरा है कंकरिंग। कंकरिंग का मतलब होता है एक साथ होना, मिलना जुलना, हैपनिंग साइमल्टेनियसली। साइमल्टेनियसली का मतलब होता है एक साथ। क्लियर है। अच्छा, नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं भाई, रिग्रेसिव, यानी कि लौटने वाला, वापस आने वाला, यानी अपोजिंग प्रोग्रेस, जो प्रोग्रेस को अपोज करे, ठीक है भैया, विरोध करे। Returning to a former state, यानी फॉर्मर यानी पहले वाली पोजीशन पे लौट के आना। असर्टेनिंग का मतलब सुनिश्चित करना होता है, पता लगाना होता है, डिटरमाइन या फाइंड आउट या वॉच भी आप बोल सकते हो। ये आपका ईडीएम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बोन ऑफ कंटेंशन यानी झगड़े का कारण होना या subject of a dispute. Watch dog का मतलब रक्षक होता है जो रखवाली करता है, या dog trained to guard property यानी प्रॉपर्टी को गार्ड करने, या आप गार्ड डॉग भी बोल सकते हो, ठीक है, गार्ड डॉग भी बोल सकते हो। तो ये थी आज की आपके आठ वर्ड। अगर आठ में से आपको मैं मान के चल रहा हूँ छः भी याद हैं या छः आपको आते हैं तो इसका मतलब आपकी तैयारी या प्रिपरेशन ठीक ठाक है। क्लियर है ना? अब चलते हैं भाई आज के क्विज पर। क्विज जरूर अटेम्प्ट किया करो और यहीं से मैं कम्युनिटी में डालने वाला हूँ, तो जब आप अटेम्प्ट करते हो तो आपको पता चलता है आपका एक्चुअल लेवल क्या है, कैसा है, ठीक है। He is smug, fill in the blanks है। स्मग का मतलब होता है संतुष्ट। And wary person who thinks only about himself, जो केवल अपने बारे में सोचता रहता है। अर्सोनिस्ट का, का मतलब होता है भड़काने वाला, ठीक है। डिफिडेंट का मतलब संकोची होता है, पता ही आपको। ईगोइस्ट का मतलब जो स्वार्थी हो, जो अपने विषय में केवल सोचे। हम्बल का मतलब जो किसी को विनम्रतापूर्वक, विनम्रता बोल सकते हो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर देखूं तो थर्ड ही यहाँ पे अप्रोप्रिएट है, वो संतुष्ट भी है और अपने बारे में ही सोचता है, इसलिए इसे ईगोइस्ट ही बोलेंगे। नेक्स्ट है नैना है six children, I always with their names, क्योंकि नैना के छः बच्चे हैं, मैं हमेशा उनके नाम में क्या हो जाता हूँ, गेट मिक्सड अप, यानी कि कंफ्यूज रहता हूँ, ठीक है। ये छुटकारा पाना होता है, आपको पता ही है। गेट अवे क्लीन यानी साफ करना। गेट कोल्ड फीट यानी कि यानी कि कोई काम करने से डरना, यानी कि ढीले ढीले धीरे धीरे करना या ढील डाल देना, वो वाले सेंस में, ठीक है, उस वाले सेंस में होता है। तो अगर आप देखिए कि बात आ रही है कि बच्चे छः हैं तो उनके नाम में कन्फ्यूजन हो जाता है, तो गेट मिक्सड अप यानी वो मिक्सअप कर देते हैं एक दूसरे के नाम, ठीक है। आगे देखिए, when it comes to planning her wedding, जब उसकी बात आई शादी की प्लानिंग की, Maria wants down for the count, क्या है डाउन फॉर द, इसका मतलब होता है डिफीटेड। क्या होता है डिफीटेड। ब्लैक शीप का मतलब जो शर्मनाक, शर्मनाक हो, यानी कि जिसकी वजह से शर्म आए, ब्लैक शीप, ठीक है, वो वाली बात। होल फिफ्टीन माइल्स यानी पंद्रह किलोमीटर के लिए आता है तो। The whole nine yard, whole nine yard का मतलब होता है जिसमें सबको शामिल हो, ठीक है, एवरीथिंग इन्वॉल्व। तो अगर आप देखें क्या बात आ रही है कि मारिया वांट्स क्या चाहती है कि द होल नाइन यार्ड, उसके अंदर सब कुछ शामिल होना चाहिए। ब्लैक शीप की तो बात करेंगे नहीं, डाउन फॉर काउंट डिफीटेड की भी बात नहीं करेंगे, तो सब कुछ शामिल हो, बढ़िया शादी हो ना प्लानिंग, तो वो चीज़ यानी फोर्थ पार्ट ही अप्रोप्रिएट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, I know that I count on, count on का मतलब होता है डिपेंड ऑन, ठीक है, निर्भर होना। My best friend to be my side through and thin, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं एक ईडियम होता है thick and thin, thick and thin मतलब क्या होता है, जब भी आप बात करो थिक एंड थिन की, वो सपोर्ट करने के लिए होता है, ठीक है, यानी किसी भी परिस्थिति में सपोर्ट करने के लिए आप एग्री रहो, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पे थिक आ जाएगा, थिक एंड थिन क्या चीज़ के लिए, सपोर्ट के लिए, सपोर्ट दैम लिख दीजिए चाहे, ठीक है। तो मैं जानता हूँ, मैं उन बेस्ट फ्रेंडों पर निर्भर करता हूँ जो हमेशा हर परिस्थिति में सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो और तो कोई हो नहीं सकता, सीधे सीधे मैंने आपको बता दिया, क्योंकि ईडियम है और ईडियम जब आपको पता होते हैं तभी आप कर सकते हो, अदरवाइज नहीं होगा। Makeup was she hardly wore, ठीक है, मेकअप वॉज समथिंग, कुछ ऐसा मेकअप था कि उसने लगा रखा था, एनीथिंग तो आएगा ही नहीं, समथिंग का मतलब कुछ, ठीक है, एनीथिंग नेगेटिव वाले सेंटेंस में आता तो ये भी नहीं आ सकता, ठीक है, तो एनीबडी भी नहीं आएगा, इंसान के लिए आता है, समवन इसके इंसान के लिए आता है, तो समथिंग ही यहाँ पे अप्रोप्रिएट है। नेक्स्ट है, अगर हम देखें, पहले इसे मैं हाईलाइट कर देता हूँ। She told me that she was going to live in New York, कि वो न्यूयॉर्क में रहने जा रही है। ब्लू ब्लड का मतलब होता है रॉयल जो व्यक्ति होते हैं ना, खानदानी लोग, रॉयल पर्सन, उनके लिए बोलते हैं। ब्लैक एंड ब्लू का मतलब किसी की पिटाई करना देख, ठीक है, आउट ऑफ ब्लू। और है वंस इन अ मून, यानी कि वंस इन मून का मतलब होता है ईद के चांद होना। और ये है ना आउट ऑफ ब्लू, इसका मतलब होता है समथिंग अनएक्सपेक्टेड, ठीक है। तो आप देखिए, she told me that, she told me once in a in a blue moon, moon, ठीक है, यानी ईद के चांद होना। That she was going to New York, क्योंकि वो न्यूयॉर्क में जाकर रहने लगी है, तो इसलिए वो कभी कभी दिखाई देती है, हमेशा तो दिखाई नहीं देती, ईद के चांद हो गई है। Medical procedure was successful, medical procedure तो सक्सेसफुल था, बट पेशेंट एक्सपीरियंस, उसने कुछ फील किया, तजुर्बा किया पेशेंट ने, कैसा, some minor trouble during recovery, trouble का मतलब समस्या, कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन बदलाव होता है, ऑब्लिगेशन दायित्व होता है, एप्लीकेशन का मतलब किसी चीज़ का प्रैक्टिकल करना, तो हो ही नहीं सकता। ऑप्शन नंबर सेकंड ही अप्रोप्रिएट है। नेक्स्ट है, Ravi has a little in with his friends Senthil. Common contention का झगड़ा होता है, विवाद इसको हम कह सकते हैं। फॉर्मल मतलब एकदम औपचारिक, नॉर्मल मतलब नॉर्मली होना, ठीक है, साधारण। तो यहाँ पे कॉमन आ गया कि कॉमन फ्रेंड होते हैं। Ravi has little in common with his friend, यानी कि वो कॉमन है, एक कॉमन फ्रेंड होता है, एक म्यूचुअल फ्रेंड होता है, तो कॉमन ही यहाँ पे अप्रोप्रिएट है और कोई ऑप्शन नहीं होगा। कंफ्यूज मत होना, कॉमन से मतलब ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मैथ वाला कॉमन आ गया, ठीक है ना। तो समझ में आ गई ये चीज़। और ये आठ क्वेश्चन थे और आठ में से आपने कितने क्वेश्चन किए हैं ज़रूर कमेंट करके मुझे बताएं। और ये सेशन कैसा लगा, हेल्पफुल है या नहीं है, ठीक है। आज आठ क्वेश्चन थे, कितने क्वेश्चन किए ज़रूर बताएं, और कम्युनिटी में डालूंगा वहाँ भी हिट कीजिए क्वेश्चन, ठीक है, ताकि आप उसे नॉलेज को बूस्ट कर पाएँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.